हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? आइए हम अपनी एक्सरसाइज को स्टार्ट करते हैं। Exercise 11.1 question number tenth. Statement क्या गिवन है? An umbrella has eight ribs which are equally spaced. कोई भी हमारे पास अम्ब्रेला है, इसके अम्ब्रेला के अंदर एट रिब्स हैं। देखिए, जो ये वाली लाइंस होती हैं ना अम्ब्रेला के अंदर, इनको हम बोलते हैं रिब्स। इसके अंदर एट रिब्स हैं। जैसे अब चार आपको आगे दिखाई दे रही है तो चार इसके बैक साइड में होगी, ठीक है। Assuming umbrella to be a flat circle, जब हम इस अम्ब्रेला को पूरा खोलते हैं तो ये कुछ इस तरीके से सर्कल के फॉर्म में दिखाई देता है, ठीक है। ऑफ रेडियस 45 मीटर, जो इस रिब का यहाँ से लेके यहाँ तक रेडियस हमारे पास कितना है, 45 मीटर। तो यहाँ से लेके यहाँ तक हमारे पास क्या रेडियस हो जाएगा, 45 सेंटीमीटर, ठीक है। देखिए दोबारा देखिए, जैसे जब भी हम अम्ब्रेला को ओपन करते हैं तो एक सर्कल की फॉर्म में ओपन होता है, तो यहाँ से लेके जो यहाँ तक आउटर मोस्ट पॉइंट है ये हमारे पास क्या हो जाएगा, रेडियस। तो रेडियस हमारे पास क्या गिवन है, 45 सेंटीमीटर। हमें क्या निकालना है, find the area between two consecutive ribs. ये फर्स्ट रिब है, ये सेकंड रिब है, इन दो रिब के बीच में हमें एरिया फाइंड आउट करना है। अब यहाँ पे देखिए, जैसे ही हमारे पास फर्स्ट रिब है, ये हमारे पास सेकंड रिब है, इन दो रिब के बीच में कितना एरिया फॉर्म हो रहा है हमें ये फाइंड आउट करना है। ये एक तरीके से सेक्टर फॉर्म हो रहा है इस पूरे एरिया में से, हमने इसका फाइंड आउट करना है। देखिए सबसे पहले लिखिए टोटल रिब्स। टोटल रिब्स कितनी है इस अम्ब्रेला के अंदर, एट है। टोटल रिब्स इन अम्ब्रेला कितनी है हमारे पास, एट रिब्स, ठीक है। इस अम्ब्रेला के अंदर हमारे पास टोटल कितनी रिब्स हैं, एट रिब्स हैं। अब देखिए तो हम टोटल एंगल फाइंड आउट कर, करते हैं। अब ये जो सर्कल है इसके अंदर टोटल एंगल कितने डिग्री का होता है, ये 360 डिग्री का होता है। और हमें क्या निकालना है, एक सेक्टर का एंगल फाइंड आउट करना है। वो कैसे करेंगे, टोटल एंगल को जब हम कितने सेक्टर फॉर्म हो रहे हैं उससे डिवाइड कर देंगे तो हम एक सेक्टर का एरिया फाइंड आउट कर सकते हैं। देखिए एंगल ऑफ एक सेक्टर का फाइंड आउट करना हमें, एंगल ऑफ वन सेक्टर, ठीक है। एक सेक्टर का एंगल हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, टोटल एंगल कितना है, ये टोटल एंगल हमारे पास कितना है, टोटल एंगल अपॉन कितने रिब्स हैं ये, टोटल रिब्स, टोटल रिब्स, ठीक है। अब देखिए टोटल एंगल कितने डिग्री का है ये, 360 डिग्री का, तो हम क्या लिखेंगे, 360 डिग्री डिवाइडेड बाय में टोटल रिब्स। ये ऐसे कितने रिब्स हैं, one two three four five six seven eight. देखिए एट रिब्स हैं ये, इसकी नेमिंग कर लीजिए आपको, six seven eight, total eight ribs हैं, ये क्वेश्चन में गिवन है, तो डिवाइडेड बाय में एट, इसको एट से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, forty five degree. That means जो एक सेक्टर है उसका एंगल हमारे पास क्या आ जाएगा, 45 डिग्री। देखिए जैसे ये जो एंगल है ना इस सेक्टर का, ये हमारे पास क्या आ जाएगा? 45 डिग्री। ठीक है, हर एक जो सेक्टर का जो एंगल है वो हमारे पास क्या है? 45 डिग्री। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है? दो रिब्स के बीच में area, area between two ribs. वो कैसे फाइंड आउट करेंगे? रिब्स क्या है? दो सेक्टर के बीच में एरिया, एरिया ऑफ सेक्टर। और एरिया ऑफ सेक्टर निकालने का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है? Theta upon 360 degree into pi R square. अब थीटा हमने क्या निकाला है? 45 डिग्री, 45 अपॉन 360 डिग्री इंटू में पाई, पाई क्या है? 22 अपॉन सेवन इंटू में आर। रेडियस हमारे पास क्वेश्चन में क्या गिवन है? 45 सेंटीमीटर ऑलरेडी गिवन है, 45 इंटू में 45। यहाँ पे आप ये भी लिख सकते हैं रेडियस ऑफ अम्ब्रेला क्या गिवन है हमारे पास क्वेश्चन में? 45 सेंटीमीटर। ठीक है, अब देखिए जस्ट इसको सॉल्व करना हमें और कुछ भी नहीं करना। 45 1 360 को इसे डिवाइड करेंगे तो 8। ठीक है, अब ये टू फोर ज़ा एट, टू इलेवन से कैंसिल हो जाएगा। और कुछ कैंसिल हो रहा है? नहीं हो रहा। तो ऊपर क्या आ जाएगा? इलेवन इंटू में फोर्टी फाइव इंटू में forty five, forty five into में forty five upon seven four ज़ा ट्वेंटी एट। ठीक है, जब हम इलेवन इंटू में फोर, इलेवन की फोर्टी फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और फिर जो रिजल्ट आएगा उसकी फोर्टी फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या हो जाएगा? Triple two seven five upon twenty eight. ठीक है, जब इसको 28 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या हो जाएगा? Seven ninety five point five. और यूनिट हमारे पास क्या हो जाएगी? सेंटीमीटर में चल रहा है तो यूनिट हमारे पास क्या हो जाएगी? सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारे पास क्या आ जाएगा? दो रिब्स के बीच में जो एरिया है, देखिए ये हमारे पास क्या आ जाएगा? इन किसी भी दो रिब्स के बीच में एरिया। ठीक है, अगर आपको बच्चों कुछ भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए और निहान क्लासेस को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.